मैं बताने की कोशिस करता हूँ कि भगत सिंग क्या है जो पीड़ी शायद ना जानती हो चार पंतिया पढ़ता हूँ मिला जिसे लोरियों में सिंधनी का दूधु पिये शेर की रवानी थी रंग दे पठंती चोला गा के भंगा चूम लिया फासी वाला जिसने वो धन्य नौजवानी थी मैं सेल्यूट करता हूँ और आरोप लगते हैं इस नौजवान पीड़ी पर कि ये पीड़ियां बच्चलन हो गई हमला संसत का हो या सरहत का इस मुल्क के बेटों ने अपने मस्तक देती हैं लेकिन तिरंगे को छुकने नहीं दिया मैं ये युवग जो बैठे हैं इनको समर्पित करता हूँ और बुड़ा कोई नहीं है बाकि वरिष्ट की युवा बैठे हैं जो कुछ है कि इनसे भले ही या वहार में हो भूल चुक फिर भी ये मस्त जिन्दगानी काम आएगी कभी कभी मानी और कभी नहीं मानी और कभी नहीं मानी वहे कि है जो इन्होंने मन मानी काम आएगी जब जब कंसरी शुपाल के बढ़ेंगे पाप नटखट कृष्ण की कहानी काम आएगी देश को जरूरत पढ़ेगी जब खोन की तो अलड़ सी यही नौजवानी काम आएगी लाल कुले पर खड़ा हूँ इससे इतिहास से कभी संबे लगे सबको पता है जब लाल कुले से आपकी भषा बोलने वाले लोग में जो कि निचच्छुपने की जगा खोज रहे थे संसत के हमले में तो इस मुल्क की नौजवान पीढ़िया अपना रक्त देकर के विश्यो आत्म बलिदान से मिटा दिया पत्थु भरष्ट होने का कलंक जो लगाया गया हमने वह आत्म बलिदान से मिटा दिया देश की सुरक्षा है कुदेश की जवानियों ने सीमाओ पे भूंद भूंद रक्त को चड़ा दिया कोलियों के आगे हम उसी ने जड़ाते रहे कोलियों के आगे निजशीन हम बढ़ाते रहे संसद को एक भीनः खाव लगने दिया और अगली 35 आप सहमत हो जाएं तो के वलतालियां बजाना कि गोलियों के आगे में रसी में हम बढ़ाते रहे संसद को एक भी ना खाव लगने दिया आप समझातों वाली में जपे न जीत पाए चोटियों पे हमने तिरंगा लहरा दिया अगली नंगे बदन जनेव हात में माउजर चार पंग्तियां पढ़ना चाहता हूं सियासत ने आतंकवादी खे दिया हम सत्तर वर्षों में भून गए क्रांतिकारी कौन और आतंकवादी कौन तब उस महानायक के नाम एक पंग्ति पढ़ना और एक पंग्ति पूरी कविता लगे तो जहां के निस्वर्ग में हो वहां तक तालियों का विश्वच देकर के उन्हें प्रणाम निवित करना और कि छोटी सी उमर में ही कर गई बड़े काम ध्रुबन चिकेता पहलाग जैसी जिन्दगी जीते जी फिरंगी सरकार जी से छोन सकी धन्यचंद्र शेठर वाजाग जैसी जिन्दगी प्रणाम करते हैं चार पंक्तिया पढ़ना चाहता हूं आज़ादी के उस महानायक हो जहें नेता जी के नाम से हम जाएं राजबीती का चरित्र बदल गया है आज नेता ऐसा लगता है किसी व्यक्ति को कह दिया जाए सरीफ आजबी को तूर से लगता है जिसे गालियां देती हूं लेकर विश्य के उस महानायक के नाम चार पंक्तियां पढ़ता हूं जितने बड़े कतपर पढ़ता हूं उतना मन आपका मिलें अज हम यहां गंतंत्र दिवस के पलक्ष में यह कारिक्रम है उनलों को प्रणाम करना आनिवारी है जिनकी वज़े से वतन आजाद हुआ कि आजादी की जंग में आजाद हिंद फोज बना आजाद हिंद फोज बना जन जन में जगाए जोश को प्रणाम है जिसने गुलामी को सलामी नहीं दी कभी भी शूरता स्वाधीन ताके कोश को प्रणाम है तो मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूगा जैसे क्रांतिकार युद भोश को प्रणाम है यूनियन जैक को उतार सिंगापूर में तिरंगा लेहराने वाले बोश को प्रणाम है जैन प्रणाम करें अब दोस्तों उन्हें प्रणाम कर लेता हूँ मैं जानता हूँ समय की अपनी सीमा का ठांगी रखो रहा हूँ मैं जो आज सरहतों पर खड़े हैं कैप्टन पवन जो 24 साल का बेटा हर्याना की जनीन पर लिपट करके आया तिरंगे में लिपट करके आ गया तेस साल का बेटा मेरे गांग के पास जितेंदर शिशादिया भी आया इसी 10 दिसंबर को उसकी शादी होने वाली थी मैं बच्चों के नाम पढ़ना चाहता हूँ और आपको लगे कि मैंने इनका दर्द और शहीदों के परिवारों के दर्द को इसलाग के लिए के कभी सम्मिलम से जो जरूरी था बया कर दिया आपके बीच में तो प्रणाम करना इनकी शहादत को इनके बलिदान को और इनके जजबे को अब या जो देड़ सो बच्चे सहाद के पार भेजे साथ के पीढ़िया बच्च रन हो गई जेशंब्चे दो घंटे के के लिए सरहत के पार भेजे अभी तक पाकिस्तान होश में नहीं है मैं प्रणाम करता हूँ लेकिन सियासत ने कह दिया सर्जिकल स्ट्राइक में भी क्या लगा होगा किसी चुखन रही होगी पंक में बढ़ता हूँ उन बच्चों की और से दी बूल पक्तों कि खाशा क्या होती कि आनबान शान पे नादाग लग ने दिया है तो आभी मान देश का सवार करवाए हम भारती का मान चित्र धुंदलाज हो गया था शत्रों के रक्त से निखार करवाए हम आनबान शान पे नादाग लग ने दिया है तो आभी मान देश का सवार करवाए हम भारती का मान चित्र भुंदलाज हो गया था, शत्रूओं के रक्त से निखार कर आए हम बैरियों के सीने फाड़ गाढ़ते तिरंगे रहे, बैरियों के वक्ष फाड़ गाढ़ते तिरंगे रहे चाहे सास मौत से उधार कर आए हम, सरहद पार से तो जीताए बार-बार, हर जंग अपनों से हार कर आए हम तिरंगे में लिपट करके बेटे आए, माओं ने बताया कि, साथी सैनिकों ने बताया बड़े शवर ये साभी मान के साथ वो लड़े दुश्वन की कोई गोली पीट पर नहीं खाई, माओं के चेहरों पर ना शितन ना आखों में आसू लेकिन तिरंगे हटा करके माओं ने बेटों के शब देखे, तो बेटों की पीट पर गोली के रिशान दिखाई दिए, य उससे स्वभाकेशाली कोख किस मा की होगी, राष्ट धजका कफर लोड़ा मेरे लालने, मैं तो छोटी मा हूँ, बड़ी मा तो माता भारती है, बड़ी मा से उचानाता जोड़ा मेरे लालने, अस्त्रुभारा बह रही है, गर्व से मा कह रही है, सेरिक का प्रण नहीं तो पढ़ना चाहता है, चार पंधियां, बंदे, बंदे, मैं पंधियां पढ़ना चाहता हूँ, मा यदी बोल पाती तो उसकी भाष्या क्या होती, क्या पूचती अपने बेटे से, कि प्राण ले हतेली पर बढ़ता चला गया तू, सांस सांस भारती पे अपनी चड़ाई है, प्राण ले हतेली पर बढ़ता चला गया तू, सांस सांस भारती पे अपनी चड़ाई है, देश का जो मस्तक जुके ना ऐसा काम किया, दूध ना लजाया मेरी कोख ना लजाई है, हाथ से तिरंगा नीचे गिर ने दिया ना तूने हाथ से तिरंगा नीचे गिर ने दिया ना तूने शक्त्रूओं की कोई गोली पीठ पे ना खाई है पीठ पे निसान फिर कैसे आए गोलियों के यह बात मेरे लाल समझ ना आई है और कही सैनिक के शब में बोलने की शक्ति रही होती तो उसने मेरी भाषा में जवाब दिया होता मैं तमाम युद्ध विरामों के विरुद्ध दुकृत होकर तविता की कुछ पंतियां आपके बीच में रखना चाहता दोस्तों इस मुल्क के बेटों के पेरों की बेडियां नहीं खूली गई नहीं तो ये कश्मीर की कोई समस्या नहीं थी जिसे इस मुल्क के बेटों के बेटों के पढ़ना चाहता हूँ उसका जवाब ये था कभी 3,000 कभी 93,000 इस मुल्क के बेटों ने बंदी बनाए कुल भूसंग जादर के लिए फासी का फंदा भुनता है पढ़ोसी मुल्क लेकिन ये संसकार हिंदुस्तान के बेटों के रहे होते तो समीखित्तर के युद्व में 93,000 के सरकलम करके ताबुत में बंद करके पढ़ोसी मुल्क फेजा जा सकता था ये हिंदुस्तान की संस्कृति नहीं लेकिन फिर भी इस मुल्क के बिटे यदि बोल पाते तो उनकी भाशा क्या होती कि सिंधों ने दिवाला जल सारा लाल लाल हुआ शत्रों के शोनितों की धार वो बहाई थी हिंदुस्तान की काजियों में बूर हेगी जब तलक इमान की तक से लंदन तक चलेगी तेग हिंदुस्तान की जो परंपरा जो बहादे का सफर से होती ही जब सियाकत से जल्यार में पहुंस्ती तो एपीजए अब्दुलकलाम बनकर खड़ी हो जाती है सरहत पर खड़ी होती है तो अब्दुलहमीद बनकर के खड़ी होती है जब शाइदी के मंच पर कविता के मंच पर होती है तो प्रफरसर वसिल बरेल भी के रूप में होती है समालना जहां के जन्नत में होंगे अब्दुल हमीद क्या बताया है उनकी मां को साथी सेन कोने किस परात्रम से लड़े कि शत्रुआ ये शक्ति के गुमान से भरे हुए जो सीमा उपे दंभून का निचोड़ दिया है भारतिये सैनिकों ने तोप से अड़ा के सीने मौत के दहानों का भी मुहु मोड़ दिया है शत्रुआ के मस्तकों को मुठियों में भीच भीच शत्रुआ के मस्तकों को मुठियों में भीच भीच कच्ची मिट्टी के घड़ों के जैसा फोड़ दिया है अम्मा तेरे लाड़े लेने प्रान छोड़ने से पहले शत्रूओं का खरीबी टेंक तोल दिया है आरेक मता की